जय हिंद साथियों, नमस्कार, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप सभी? महाशिवरात्रि के पावन पर्व के आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। और हर बार हम कहते हैं कि अभी जो है रंगों का त्योहार आने वाला है और वो त्योहार हम सब मिलजुल कर मनाते हैं, लेकिन उस बीच एक ऐसी खबर, RAC भर्ती में हुआ भारी बदलाव। भारी बदलाव क्या हुआ है सर? अभी नई सरकार आई, नई सरकार ने विद्यार्थियों को एक खुशी का अवसर दिया कि RAC के लिए तीन, कालीबाई, अमृता देवी, पद्मनी, तीन महिला बटालियन का गठन किया, जिससे जो महिला वर्ग है उसमें भी एक खुशी की लहर जो है दौड़ने लगी कि हाँ अब हमारे लिए एक अलग से भर्ती है। ऐसा ही पिछली सरकार भी कर कर गई कि महिला एएसआई की भर्ती निकालेंगे, अभी तक तो आई नहीं, तो फाइल वैसी की वैसी ही रह जाती है। और लड़कियां जो भी है कम कम कमेंट भी कौन करेगी बिंगे लिए मैं मांग करा, कोई वीडियो बना और कौन भेजे, बस तैयारी कर लिया और घर बैठ गया। ऐसा नहीं होना चाहिए। आप अपने हक के लिए खुद लड़े, हम उसका नेतृत्व कर सकते हैं, पर मैदान में आपको ही आना पड़ेगा, ठीक है। तो RAC की भर्ती में भी अभी भारी बदलाव किया, जैसा हम यहां देखते हैं, वो तो महाशिवरात्रि ऑफर लगा दी। RAC कांस्टेबल ये रहा। RAC कांस्टेबल के लिए भर्ती न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता कितनी कर दी? 12वीं पास। अब क्या है, पहले जब कांस्टेबल की भर्ती आती थी तो 10वीं पास और 8वीं पास योग्यता रहती थी, क्योंकि यह राजस्थान का जो है सशस्त्र बल है, इसकी योग्यता कम रखी गई। अब क्या हुआ कि rajasthan police की भर्ती में बदलाव देखने को मिला कि जो जिला पुलिस थी उसकी योग्यता कर दी गई 12वीं पास। जैसे ही उसकी योग्यता 12वीं पास हुई और उसको शामिल किसमें कर लिया गया, 12वीं पास होते ही शामिल कर लिया गया सीटी में। जिनका फोड़ा अब तक पड़ रहा है, न तो कोई ज्यादा जोश के साथ तैयारी कर रहे है न कोई और। लेकिन इस बार जो सीटी के अंदर अगर RAC कांस्टेबल भी शामिल कर दी, माना कि इसको भी इसके अंदर शामिल कर दिया, और स्वाभाविक सी बात है अगर उन्होंने योग्यता जो है 12वीं करने का फैसला लिया है तो बस ये इसीलिए लिया है कि पिछली सीटी में हमने जिला पुलिस के इतने पद दे दिए थे, इस सीटी के अंदर हम RAC के पद इतने दे देंगे। अब जो भी विद्यार्थी तैयारी कर रहा है उसके लिए सबसे अहम एग्जाम राजस्थान में किसी भी एग्जाम को पास करने के लिए रहेगा, वो रहेगा सीटी के बाद। और इसके अंदर भी आगे जाकर फिर वो ये कह देंगे कि हम फिजिकल पहले लेंगे, और ये बात मैं पहले भी आपको बहुत समय से कहता आ रहा था कि फिजिकल RAC में भी पहले होगा, लेकिन उसमें ये जो बदलाव है अब ये उच्च अधिकारियों ने रखा है। वहां पर क्या होता है कि नई सरकार बनती है तो अधिकारीगण चेंज हो जाते हैं। अब उनसे जैसे मैं अपना प्रस्ताव रखूं, नहीं सर इसके अंदर जो है योग्यता इतनी रहनी चाहिए, इसको सीटी में शामिल ना करो जिससे बहुत सारे विद्यार्थी जुड़ेंगे, पहले पेपर होना चाहिए, फिर उसके बाद फिजिकल होना चाहिए, फिर उसके बाद उसका चयन होना चाहिए, जो पहले चल रहा था इतने सालों से चल रहा था। लेकिन अभी ये सब कुछ निजीकरण की बातें क्यों होने लगी? आरएस के अंदर एसआई शामिल कर दो, RAC कांस्टेबल की योग्यता बारहवीं पास करके इन्हें सीईटी में शामिल कर दो, रीट को खत्म कर दो, टेट के माध्यम से आयोजन करवाओ, फर्स्ट ग्रेड सेकंड ग्रेड सबके सिलेबस में बदलाव। परेशान कौन आखिर? एक युवा साथी जिसे ये समझ में नहीं आ रहा कि मैं तैयारी किसकी करूं, बस उसे ये पता है कि मुझे सीईटी की मम्मी तैयारी करनी है, सीईटी को कोर्स दुआ दे मन तैयारी कर लो मम्मी, बस एक ही तैयारी कर लूं मैं, फिर क्या होगा इसके अंदर मम्मी हिंदी भी सीख जा गणित भी सीख रीजनिंग भी सीख मान तो आरएस की तरह पढ़ासी और मिले कहीं को ना। मम्मी क्या भाई अब मिले किया को नहीं तो के करा मम्मी इतना सिलेबस जो आरएस प्री के अंदर है बे माने आज बारहवीं पास आल टाबरा ने पढ़ रहा है। फिर सरकार कहती है कि आत्महत्याएं होती है, मानसिक रूप से विद्यार्थी परेशान होता है। तो भाई साहब एक छोटे बालक पर आप इतनी सारी किताबों का वजन डाल दोगे, मतलब थार खातर पढ़ा बतानी नई किताबें ले रहे हो, मैं नया पैटर्न पर और नई चीजें पढ़ावा, तो इतनी इतनी किताबों का जब वजन डाल दोगे आप तो फिर उसके बाद वह परेशान नहीं होगा तो क्या होगा। एक कांस्टेबल की तैयारी करने वाले विद्यार्थी को एक आरएस के प्रतिभागी के साथ में बराबर बैठकर तैयारी करनी पड़ रही है, और वह विद्यार्थी लास्ट में आरएस वाला भी वो कहता है कि मैं भी इसका आवेदन कर देता हूं, इसमें सिलेक्शन हो जाएगा। अब बताओ, और इसका पेपर कठिन, आरएस प्री का पेपर आसान, क्या करें? तो अब जो है आपके पास में यही है कि अगर ये इसके अंदर शामिल हुई और योग्यता अगर इसकी बारहवीं पास कर दी गई, इसमें लिखा है rajasthan police में कांस्टेबल न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास उत्तीर्ण किए, जबकि RAC कांस्टेबल दसवीं है। अब इसमें भी बदलाव कर बारहवीं ही किया जाएगा। संस्थान बोर्ड की बैठक में यह प्रस्ताव भी पास किया है। कांस्टेबल का पद समान पात्रता परीक्षा से भरा जाता है। इस परीक्षा के लिए भी न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता बारहवीं ही है। यही कारण है कि इस बार हो रही कांस्टेबल भर्ती परीक्षा में आर RAC के लिए आवेदन नहीं मांगे गए थे। ठीक है, तो अब अपने को ये इसके अंदर अगली वाली में जिला पुलिस को न मानते हुए इसके अंदर शामिल होगी। तो आप आज से ही अपनी अच्छी तैयारी करें, क्योंकि अगर आपको सीईटी में अच्छे नंबर लाने हैं, 200 प्लस नंबर लाने हैं, तो मैं आपको ये वादे से कह रहा हूं कि आपको कम से कम छह महीने तैयारी करनी पड़ेगी। और लोकसभा के चुनावों के बाद में ही इसका परीक्षा का आयोजन करवाया जाएगा और चुनावों के बाद में इन पदों की घोषणा की जाएगी। और पहले भी हो सकती है घोषणा, ऐसा मैं नहीं कह रहा कि अभी नहीं होगी, कभी भी कर सकते हैं, क्योंकि मीटिंग रात आधी रात ना हुई, अखबार में जो खबर आ रही है पता ही कौन चाल रही हो, क्या हो रही है। ठीक है, तो उसके लिए भी आपके पास मौका है। महाशिवरात्रि तीन दिवसीय महा ऑफर है। आप, मैं कहता हूं कोई बैच की तैयारी मत करो, कोई भी बैच मत खरीदो, सिर्फ आपको अभी कोई भी बैच में आप जाना चाहो तो केवल और केवल कौन सा है, सीईटी। और सीईटी के अलावा अगर आप जाना चाहें तो वह है आपके पास फैमिली बैच। इसके अलावा यहाँ पर कोई मतलब नहीं है। हाँ, ये अध्यापक भर्ती के अलग अलग है, लेकिन जब तक इनके लिए भी मैं कुछ नहीं कह सकता, कल को कह दे, कल अखबार पढ़े दोबारा सुबह उठकर रीट भी समाप्त की जा रही है। क्या करेंगे साहब, आप करोगे हम सहन करेंगे। हमने आपको चुना है कि आप बहुत अच्छा करें, लेकिन अभी तो जो है विद्यार्थी वर्ग परेशान होता नजर आ रहा है और न ही कोई अभी तक ऐसा निर्णय नहीं लिया गया है जिससे एक विद्यार्थी वर्ग में खुशी आए। हाँ, बस इतना जरूर है कि एसओजी का गठन या एसआईटी का गठन करके एसओजी के माध्यम से कुछ दोषी जिनको पकड़ा गया है और कुछ नयों को मौका भी मिलेगा, ये जरूर हुआ है। ठीक है, अब जो नए उसमें भी वापस आएंगे, क्या पता वो भी वैसे ना हो, ये भी अपने कंफर्म नहीं कह सकते हैं। ठीक है दोस्तों, जय हिंद जय भारत। तो RAC की भर्ती जो है उसमें बारहवीं पास योग्यता होते ही वो सीईटी में चली जाएगी, ये अभी कंफर्म हो चुका है और आगे इसकी घोषणा होने वाली बाकी है। Thank you.